Oracle database सीखने के लिए हमारे चैनल LearnCoding को सब्सक्राइब करें।
आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा sql लैंग्वेज में tcl command क्या होता है, इसका यूज़ क्या है डेटाबेस में, सारी चीज़ों को हम कंफर्म करेंगे। तो सबसे पहले टीसीएल का मतलब क्या होता है, इसका पूरा नाम क्या है, आपको वो बता देते हैं। ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज, यानी डेटाबेस में जितना भी ट्रांजैक्शन का काम होता है उसे कौन कंट्रोल करता है, ये टीसीएल करता है। इसका यूज़ क्या है, It control the transaction of database. ये डेटाबेस के सारे ट्रांजैक्शन को कंट्रोल करता है। ट्रांजैक्शन का मतलब क्या हुआ कि अगर आप कोई भी डीएमएल ऑपरेशन परफॉर्म कराते हैं अपने डेटाबेस टेबल के साथ, जैसे इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, तो उसी को हम बोलते हैं transaction. It has three commands, commit, rollback, save points. TCL के पास तीन कमांड होता है, पहला होता है कमिट, सेकंड रोलबैक, तीसरा सेव पॉइंट। तो सिंटैक्स देखते हैं। सबसे पहले कमिट का, ये कमिट होता क्या है, इसका यूज़ क्या है, ठीक है। तो मान लो अगर हम कुछ भी टेबल बनाते हैं, मान लो ये टेबल हमने बनाया स्टूडेंट नाम का, ठीक है। तो जब हम कोई टेबल क्रिएट करते हैं तो उस टेबल का एक कॉपी हमारे Oracle database के सर्वर में जाके स्टोर होता है। तो ये मान लो सर्वर है, ठीक है, और हम जो काम करते हैं वो हम टेम्पररी टेबल के साथ करते हैं। ये टेम्पररी टेबल है। तो अगर टेबल क्रिएट कर दिए तो उसका तो स्ट्रक्चर टेबल का जो है वो डेटाबेस में जाके सर्वर में स्टोर हो गया। अब मान लो इस टेबल में हम क्या कर रहे हैं, रिकॉर्ड इंसर्ट कर रहे हैं ट्वेंटी ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। इसी तरह से हम रिकॉर्ड इंसर्ट कर दिए इस टेबल में। तो अभी हमने जो भी रिकॉर्ड यहाँ पे इंसर्ट किया है इस स्टू टेबल में, अगर हम रिकॉर्ड इंसर्ट करने के बाद Oracle database को क्लोज कर देते हैं, बंद कर देते हैं, तो ये टेम्पररी टेबल में हमने जो भी रिकॉर्ड इंसर्ट किया वो सर्वर में जाके टेबल में स्टोर नहीं होगा। इसका मतलब जब हम दोबारा Oracle database ओपन करके इस टेबल को चेक करेंगे तो ये रिकॉर्ड डिलीट हो चुका रहेगा, ये रिकॉर्ड यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे कैसे स्टोर करेंगे, commit command की मदद से। अगर मान लो हमने टेम्पररी टेबल में कुछ भी रिकॉर्ड इंसर्ट किया, इंसर्ट करने के बाद हम क्या कर रहे हैं, कमिट कर रहे हैं। जैसे ही हम कमिट करेंगे ये रिकॉर्ड जाके सर्वर में टेबल में स्टोर हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि ये परमानेंट स्टोर हो चुका है सर्वर में, तो हम जब भी चाहें इन रिकॉर्ड को सर्वर वाले टेबल से एक्सेस कर सकते हैं, हम देख सकते हैं। तो चलिए प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं commit command का।
सबसे पहले हम आपको Oracle database में एक टेबल क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखो हम प्लेयर नाम का टेबल क्रिएट कर रहे हैं, तीन कॉलम है, रैंक, रैंक का टाइप है नंबर, नेम है, नेम का टाइप है वेरकैर क्योंकि स्ट्रिंग वैल्यू लेंगे। उसके बाद बेस्ट स्कोर है, इसका टाइप भी हम नंबर लिखे हैं, ठीक है, प्लेयर का बेस्ट स्कोर। अभी एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखो टेबल क्रिएटेड। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस प्लेयर टेबल में रिकॉर्ड इंसर्ट करते हैं। तो ये हमने पहला रिकॉर्ड इंसर्ट किया, सेकंड रिकॉर्ड, थर्ड रिकॉर्ड, हमने तीन रिकॉर्ड इंसर्ट कर दिया है टेबल में। अगर हम आपको दिखाना चाहें तो हम दिखा भी सकते हैं, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम हमारे टेबल का नेम प्लेयर, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए हमारे टेबल में तीन रिकॉर्ड है, लेकिन ये जो रिकॉर्ड हम इंसर्ट किए हैं अपने टेबल में, जो हम रिकॉर्ड ये तीन रिकॉर्ड इंसर्ट किए हैं, ये हम टेम्पररी टेबल में इंसर्ट किए हैं। इसका मतलब कि हम जब तक Oracle database को ओपन करके इसमें काम कर रहे हैं तभी तक ये रिकॉर्ड हमारे टेबल में इंसर्टेड रहेगा। अगर एक बार हम अपने Oracle database को बंद कर दें, उसके बाद हम क्या करें, इसे फिर से स्टार्ट करें, तो हमने जो भी रिकॉर्ड इंसर्ट किया है ये तीनों रिकॉर्ड गायब हो जाएंगे। ठीक है, फिर से क्या करते हैं, इसे ओपन करते हैं। अभी क्या करना होगा, सबसे पहले हमें कनेक्ट होना पड़ेगा डेटाबेस से। कनेक्ट हो गए। अभी हमें क्या करना है, आपको दिखाना है कि रिकॉर्ड टेबल में है कि नहीं। ठीक है, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, उसके बाद टेबल का नेम क्या था, प्लेयर। तो यहाँ पे देखो मैसेज आया है नो रो सेलेक्टेड, जबकि हमने तीन रिकॉर्ड इंसर्ट किया था इस टेबल में। तो वो टेम्पररी स्टोरेज में जाके रिकॉर्ड इंसर्ट हुआ था प्लेयर टेबल के। अभी हम देख रहे हैं इसमें कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो अगर हम फिर से रिकॉर्ड इंसर्ट करना चाहें अपने इस टेबल में, तो हम क्या कर सकते हैं, फर्स्ट रिकॉर्ड इंसर्ट किए, उसके बाद हम इसी तरह से एक और रिकॉर्ड इंसर्ट कर देते हैं, फिर क्या करते हैं इसका टू दे देते हैं। तो अभी टेबल में देख सकते हैं दो रिकॉर्ड है। अभी हम क्या कर रहे हैं, टेबल को कमिट कर दे रहे हैं। कमिट कर दिए, कमिट कंप्लीट। अभी Oracle database को क्लोज कर रहे हैं, फिर से क्या कर रहे हैं, इसको स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें कनेक्ट होना पड़ेगा, यूजर नेम सिस्टम पासवर्ड। तो यहाँ पे अगर हम अपने टेबल को अब चेक करें, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नेम प्लेयर, तो यहाँ पे देखो Oracle database को जब हम रीस्टार्ट किए फिर भी हमारे द्वारा इनपुट किया गया रिकॉर्ड हमारे टेबल में है, क्योंकि हमने Oracle database को बंद करने से पहले लास्ट टाइम कमिट कर दिया था। तो कमिट कर देने से क्या होता है कि जो भी हम टेम्परेरी टेबल में चेंजेस किए हुए होते हैं, जो भी रिकॉर्ड हम इंसर्ट किए हुए होते हैं, वो जाके सर्वर में स्टोर हो जाता है Oracle database के। तो इससे क्या होता है कि अभी हम कमिट कर दिए थे तो ये परमानेंट स्टोर हो गया इस प्लेयर टेबल में दो रिकॉर्ड। तो जब जब हम इस टेबल को एक्सेस करेंगे ये दो रिकॉर्ड हमें दिखेगा। तो कमिट का यूज करते हैं हम परमानेंट डेटा सेव करने के लिए अपने टेबल में।
सेकंड हमारा TCL command होता है रोल बैक। रोल बैक का काम क्या होता है, हमें एक स्टेप पीछे ले जाना, यानी एक स्टेप हमें बैक करना है, इसीलिए इसका नाम देखो क्या है, रोल बैक, यानी एक स्टेप बैक करना। तो ये तब काम करता है जब हम अपने टेबल में कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म कराए हैं और टेबल को अगर हम कमिट नहीं करते हैं और रोल बैक ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तब जाके रोल बैक काम करता है। और मान लो हमने ये रिकॉर्ड इंसर्ट करने के बाद कमिट कर दिया, फिर हम रोल बैक यूज़ करेंगे तो ये काम नहीं करेगा।
अगर मान लो टेबल में रिकॉर्ड इंसर्ट करने के बाद हम कमिट कर चुके हैं, उसके बाद भी हम कुछ रिकॉर्ड इंसर्ट कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, डिलीट कर रहे हैं, फिर रोल बैक यूज़ कर रहे हैं, फिर भी रोल बैक काम करेगा। यानी कमिट के बाद हम जितना भी ऑपरेशन परफॉर्म किए हैं अगर रोल बैक करेंगे तो कमिट तक का जितना भी ऑपरेशन था हमें वहाँ पे ये ले जाके छोड़ देगा। तो चलिए इसका भी प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि रोल बैक काम कैसे करता है, इसका यूज़ क्या है।
लास्ट टाइम जब हम आपको ये टेबल का दो रिकॉर्ड दिखा रहे थे तो हम क्या किए थे, इन दोनों रिकॉर्ड को कमिट कर दिए थे। तो जब भी हम कमिट ऑपरेशन परफॉर्म किए हुए होते हैं तो अगर हम रोल बैक परफॉर्म कराएं तो वो काम नहीं करता। जैसे हम रोल बैक यहाँ पे लिखें तो यहाँ पे मैसेज आ चुका है रोल बैक कंप्लीट, लेकिन यहाँ पे कुछ फर्क नहीं पड़ा है, आप देख लो कोई चेंजेस दिखा नहीं दिखा। लेकिन अब अगर हम अपने टेबल में कुछ रिकॉर्ड इंसर्ट करके आपको दिखाएं, इंसर्शन का क्वेरी अभी यहाँ पे नहीं है तो हम क्या करते हैं, लिख लेते हैं इंसर्ट इनटू टेबल नेम, उसके बाद वैल्यूज, फर्स्ट वैल्यू यहाँ पे दे देते हैं वन टू है थ्री दे देते हैं, उसके बाद नेम ले लेते हैं यहाँ पे रोहित कॉमा, उसका बेस्ट स्कोर क्या टू सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे देखो हमने एक रिकॉर्ड और इंसर्ट कर दिया अपने टेबल में। अगर हम आपको दिखाना चाहें तो यहाँ पे देखो, तो देखो डेटाबेस का जो सर्वर है वहाँ पे ये ओरिजिनल दो रिकॉर्ड ही परमानेंट स्टोर है, लेकिन ये टेम्पररी टेबल जो अभी अभी हमने एक रिकॉर्ड इंसर्ट कर दिया यहाँ पे, और अभी हम देख रहे हैं तो यहाँ पे जो तीन रिकॉर्ड दिख रहा है ये हमारा टेम्पररी टेबल का रिकॉर्ड है, ठीक है। ये दो रिकॉर्ड ही परमानेंट है, ये वाला रिकॉर्ड अभी हमने इंसर्ट किया है तो ये टेम्पररी स्टोर है, ये परमानेंट स्टोर नहीं है। अगर हम oracle database को बंद करके आएंगे तो ये नहीं रहेगा थर्ड वाला रिकॉर्ड। लेकिन मान लो मैंने ये गलती से अपने टेबल में ये वाला रिकॉर्ड इंसर्ट कर दिया, मुझे नहीं करना चाहिए था, तो मैं क्या करूँगा, एक स्टेप अगर मुझे पीछे जाना होगा तो मैं रोल बैक यहाँ पे करूँगा, रोल बैक कंप्लीट। अगर अब, अब हम देखेंगे तो यहाँ पे देखो दो रिकॉर्ड है, इसका मतलब हमने ये जो लास्ट में रिकॉर्ड इंसर्ट किया था, हमने रोल बैक ऑपरेशन परफॉर्म कराया तो ये हमें एक स्टेप पीछे लेके चला गया। तो रोल बैक कमिट के बाद काम नहीं करता, लेकिन अगर आप कमिट ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद कुछ रिकॉर्ड इंसर्ट कर देते हैं टेबल में, उसके बाद फिर रोल बैक परफॉर्म करेंगे तो ये आपको एक स्टेप और पीछे ले जाता है। जैसे अगर हम क्या करें, एक और आपको चेंजेस करके दिखाते हैं, अपडेट करते हैं अपने टेबल में एक रिकॉर्ड को। क्या रिकॉर्ड हमें अपडेट करना है, हमें अपडेट करना है नेम। हम चाहते हैं विराट का जो नाम है वो हो जाए कोहली, ठीक है। उसके बाद कंडीशन देना पड़ेगा क्योंकि ये जो विराट है उसका रैंक क्या है वन, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा वेयर रैंक इक्वल वन। तो वन रो अपडेटेड अगर हम आपको दिखाएं तो यहाँ पे देखो अपडेट हो चुका है, यहाँ विराट था यहाँ कोहली है। तो ये डेटाबेस के सर्वर में स्टोर है, परमानेंट स्टोरेज में, ठीक है। लेकिन ये टेम्पररी स्टोरेज में, ये जो अपडेट ऑपरेशन हमने, हमने परफॉर्म किया ये टेम्पररी स्टोरेज में स्टोर हुआ है। अगर oracle database बंद करके ऑन करेंगे तो ये कोहली हट के विराट हो जाएगा, ठीक है।
लेकिन मान लो हमने ये अपडेट ऑपरेशन गलती से परफॉर्म कर दिया, हमें नहीं करना चाहिए था, हमें एक स्टेप पीछे जाना है, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे रोल बैक फायर करेंगे, roll back, roll back complete. अब अगर दिखाएं आपको तो यहाँ पे देखो विराट, इसका मतलब जो एक स्टेप कोहली को अपडेट करने से पहले, कोहली से पहले क्या था, विराट था, वही विराट अभी देखो फिर से यहाँ पे आ चुका है। तो रोल बैक का यही काम है, हमें एक स्टेप पीछे ले जाना, यानी अंडू का काम करता है। अब अगर हम आपको डिलीट ऑपरेशन परफॉर्म करके दिखाएं, क्योंकि रोल बैक का सबसे ज़्यादा यूज डिलीट के साथ ही होता है, ठीक है। मान लो हमने लिखा डिलीट फ्रॉम टेबल का नेम प्लेयर, हम एक रिकॉर्ड डिलीट कर रहे हैं वेयर रैंक इक्वल वन, ठीक है। मान लो हमने एक रो डिलीट कर दिया, ये वाला रिकॉर्ड हमने डिलीट कर दिया, अभी हम आपको दिखा रहे हैं ये डिलीट हो चुका है, हो चुका है डिलीट। अब मुझे एहसास हुआ कि मैंने गलती से डिलीट कर दिया, मुझे नहीं करना चाहिए था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रोल बैक करेंगे, तो हमने जो डिलीट किया था वो आ जाएगा। देखो यहाँ पे रिकॉर्ड आ चुका है। तो इस तरह से आप रोल बैक क्वेरी फायर करके एक स्टेप पीछे जाके जो भी चेंजेस आपने किया था एक स्टेप पीछे जाके आप वहां से फिर से स्टार्ट कर सकते हैं।
TCL command का थर्ड कमांड होता है सेव पॉइंट। सेव पॉइंट का काम क्या होता है, किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट तक रिकॉर्ड को देखने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, इसके इसीलिए इसका नाम क्या है, सेव पॉइंट। यानी किसी पर्टिकुलर पॉइंट तक के रिकॉर्ड को ही ये क्या करता है, सेव करता है। मान लो हमारे पास यहाँ पे एक टेबल है, टेबल में पांच रिकॉर्ड हैं, पांच रिकॉर्ड का हम क्या कर रहे हैं, एक सेव पॉइंट बना रहे हैं। हमने बनाया सेव पॉइंट वन। उसके बाद सेव पॉइंट वन करने के बाद हम क्या कर रहे हैं, और पांच रिकॉर्ड टेबल में इंसर्ट कर दिए। फिर हम क्या कर रहे हैं, एक और सेव पॉइंट बना रहे हैं यहाँ पे, सेव पॉइंट टू। तो अगर हम अभी रोल बैक करेंगे सेव पॉइंट वन को तो हम कितना रिकॉर्ड देख पाएंगे, फाइव रिकॉर्ड देख पाएंगे। लेकिन अगर हम रोल बैक करेंगे सेव पॉइंट टू को तो हम टेन रिकॉर्ड देख पाएंगे। सेव पॉइंट के साथ रोल बैक यूज़ होता है, तभी हम क्या कर सकते हैं, उस पर्टिकुलर सेव पॉइंट तक के रिकॉर्ड को देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम पहले वाले सेव पॉइंट में पाँच रिकॉर्ड को सेव कराएं, दूसरे वाले सेव पॉइंट में हम पाँच और इंसर्ट करने के बाद टोटल दस रिकॉर्ड को सेव कराएं, तो अगर हम रोल बैक करते हैं सेव पॉइंट टू को तो दस रिकॉर्ड दिखेगा। रोल बैक अगर करेंगे वन को तो पाँच रिकॉर्ड दिखेगा। लेकिन अगर हम रोल बैक करते हैं डायरेक्टली वन में तो ये टू वाला जो हमने सेव पॉइंट बनाया है ये काम नहीं करेगा, ये डिस्कार्ड हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। तो चलिए प्रैक्टिकल करके कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, वहाँ पे ज़्यादा समझ में आएगा।
आप देख सकते हैं हमारे टेबल प्लेयर में दो रिकॉर्ड है। तो अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले इन दो रिकॉर्ड का एक सेव पॉइंट बनाते हैं। तो हम लिखेंगे सेव पॉइंट और उसका एक नेम ले लेते हैं हम कैपिटल ए।
आपको नंबर नहीं लेना है, नंबर लेंगे तो वो नहीं काम करेगा, ठीक है, आपको कैरेक्टर ही लेना है। एंटर मारते हैं तो सेव पॉइंट ए के पास कितना रिकॉर्ड है, ये दो रिकॉर्ड है। लेकिन अगर अब हम अपने टेबल में कुछ रिकॉर्ड इंसर्ट करते हैं, जैसे हम एक और रिकॉर्ड इंसर्ट किए, इसके अलावा हम क्या करते हैं, कुछ और रिकॉर्ड यहाँ पे इनपुट कर देते हैं, वन हंड्रेड दे देते हैं बेस्ट स्कोर। उसके बाद प्लेयर का नाम हम कुछ भी ले लेते हैं यहाँ पे, हम्म, सचिन, ठीक है। उसके बाद इसका हम क्या करते हैं, फोर ले लेते हैं, ठीक है, रैंक। तो हमने देखो दो रिकॉर्ड इंसर्ट किया। अभी क्या करते हैं, एक और रिकॉर्ड इनपुट कर देते हैं हम, ठीक है। प्लेयर का नेम ले लेते हैं पांड्या, उसके बाद यहाँ पे फाइव। अब हम क्या करते हैं, एक और सेव पॉइंट बनाते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सेव पॉइंट बी, एंटर। तो मैं आपको बता दूं कि जब हमारे टेबल में दो रिकॉर्ड था तो हमने सेव पॉइंट ए बनाया, यानी ए के पास दो रिकॉर्ड है। लेकिन फिर हमने क्या किया, तीन रिकॉर्ड और इंसर्ट किया, उसके बाद सेव पॉइंट बी बनाया, यानी सेव पॉइंट बी के पास टोटल फाइव रिकॉर्ड्स हैं, ठीक है। अब हम अगर एक और सेव पॉइंट अगर आपको बना के दिखाएं, रिकॉर्ड इंसर्ट करें, प्लेयर का नेम क्या ले लेते हैं, प्लेयर का नेम ले लेते हैं रहाणे, उसके बाद यहाँ पे सिक्स रिकॉर्ड इंसर्ट हो गया। अब हम क्या करते हैं, एक और सेव पॉइंट बनाते हैं। ध्यान से समझिएगा, अगर आप वीडियो स्किप करेंगे तो नहीं समझेंगे। सेव पॉइंट सी के पास टोटल कितना रिकॉर्ड है, सिक्स रिकॉर्ड है, ठीक है। हम आपको दिखा देते हैं, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नेम प्लेयर। तो ये जो सिक्स रिकॉर्ड आ रहा है ना, ये सिक्स रिकॉर्ड हमारे सेव पॉइंट सी के पास है। अब मान लो हमारे टेबल में इसी तरह हजारों रिकॉर्ड है, ठीक है, और मुझे किसी पर्टिकुलर कुछ पर्टिकुलर रिकॉर्ड को ही देखना है, तो हम क्या करेंगे, जहां तक का रिकॉर्ड हमें देखना होगा हम वहां तक का सेव पॉइंट बना देंगे। जैसे फर्स्ट टू रिकॉर्ड का एक सेव पॉइंट बना हुआ है, फिर उसके बाद फर्स्ट फाइव रिकॉर्ड का सेकंड सेव पॉइंट बना हुआ है, और टोटल सिक्स रिकॉर्ड का एक और सेव पॉइंट सी बना हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे क्वेरी फायर करें, roll back to save point का नेम अगर हम बी लेते हैं, तो अगर हम सेव पॉइंट का नेम बी लेके एंटर प्रेस करेंगे तो रोल बैक कंप्लीट। अब अगर सेलेक्ट स्टार फ्रॉम प्लेयर करेंगे तो फाइव रिकॉर्ड ही हमें दिखेगा। ये देखिए फाइव रिकॉर्ड दिख रहा है क्योंकि सेव पॉइंट बी के पास फाइव रिकॉर्ड था। लेकिन यहाँ पे आपको अभी एक नुकसान क्या हुआ कि हमने तीन सेव पॉइंट बनाया था ए बी सी, लेकिन हम बी में डायरेक्ट चले गए, तो अभी जो लास्ट वाला सेव पॉइंट हमारा सी था वो डिस्ट्रॉय हो चुका, अभी वो नहीं है। ये देखो वो डिस्ट्रॉय हो चुका। इसका मतलब आपको लास्ट वाले सेव पॉइंट से अगर डेटा देखना है तो आपको लास्ट वाले से ही देखना होगा। लेकिन सेव पॉइंट ए में हम जा सकते हैं, बी के पहले जा सकते हैं, उसके बाद का सेव पॉइंट डिस्कार्ड होता है। ए के पास दो रिकॉर्ड है तो रोल बैक कंप्लीट, इसका मतलब अगर आप हम टेबल में रिकॉर्ड देखेंगे तो दो रिकॉर्ड ही आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हमारे टेबल का दो रिकॉर्ड आ चुका है। तो सेव पॉइंट का यूज़ हम इसी काम के लिए करते हैं कि अगर हमारे टेबल में बहुत रिकॉर्ड है लेकिन हमें किसी पर्टिकुलर रेंज से मान लो टू से फाइव तक का रिकॉर्ड देखना है तो हम क्या करेंगे, टू से फाइव का एक सेव पॉइंट बना लेंगे और जब भी हम रोल बैक करेंगे उस सेव पॉइंट में इतना रिकॉर्ड ही दिखेगा। तो उम्मीद करते हैं आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर हो गया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए।